अस्सलाम वालेकुम, welcome to paradise kitchen. आज मैं आपके साथ अंगूर से बनी एक बहुत ही डिलीशियस रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे बच्चे क्या बड़े सब बहुत शौक से खाएंगे। तो इसके लिए मैंने हाफ़ के जी फ्रेश अंगूर लिया है, जिसको मैंने सबसे पहले डंठल से अलग करके पानी में भिगा दिया है। फिर इसको हल्के हल्के हाथ से रगड़ कर साफ़ कर लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर दवाओं का छिड़काव होता है जो बहुत ही नुकसानदेह होता है। साथ ही इसके ऊपर जो भी डस्ट वगैरह लगी हो वो भी साफ़ हो जाए। सबसे पहले एक भगोने में दो गिलास पानी लेंगे और पानी को बॉयल होने के लिए रख देंगे। जब पानी बॉयल होने लगे तो अंगूर को एक छन्ने पर रखकर भगोने के ऊपर रख देंगे और एक स्टीम देंगे, ढक देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। पाँच से छः मिनट के बाद देखेंगे कि अंगूर का कलर चेंज हो गया है। पाँच से छः मिनट में अंगूर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं अंगूर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद एक ग्राइंडर जार में डालेंगे और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे इस तरह का। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना है, कहीं कोई छिलका नहीं दिख रहा। आप इसको बिना छाने भी बना सकते हैं, लेकिन अगर छानना हो तो बड़े सुराख की छन्नी लेंगे। दो से तीन चम्मच पानी जार में डालकर जार को साफ़ कर लेंगे। ये वही छन्ना है जिस पर मैंने अंगूरों को सॉफ्ट किया था। इसके होल्स थोड़ा बड़े हैं। इसको एक बड़े चम्मच से चलाते हुए छानेंगे और लास्ट में हल्के हल्के हाथ से दबाकर सारा जूस छान लेंगे। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल एक से डेढ़ चम्मच छिलका निकला है। आप ना भी छाने तो चलेगा। अब एक कढ़ाई लेंगे और सारा जूस इसमें डाल देंगे। हाई फ्लेम पर एक बॉयल आने देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका लेंगे। देखिए घर में जैम बनाने का यही तो फ़ायदा है कि हम उसको बहुत साफ़ सुथरे हाइजीनिक तरीके से बनाते हैं और मार्केट के जैम के मुकाबले घर में बनी जैम की कॉस्ट भी बहुत कम होती है। अब हम इसमें एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची डाल देंगे। यहाँ पर हम किसी भी पाउडर मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। खड़े मसाले डालने से सिर्फ उनका फ्लेवर आएगा, जबकि अगर पाउडर मसाले डाल दें तो टेस्ट आ जाएगा जो जैम में अच्छा नहीं लगेगा। किनारे से बराबर स्क्रैच करते रहेंगे। तो इसको हमने लगातार चलाते हुए पकाकर गाढ़ा कर लिया है। अब हम इसमें एक कप शक्कर ऐड कर देंगे। अगर वेट में मेज़र करें तो ये 200 ग्राम है। वैसे शक्कर की क्वांटिटी अंगूर पर डिपेंड करती है कि खट्टे हैं या मीठे। वैसे हाफ़ के जी अंगूर में एक कप शक्कर परफेक्ट है, क्योंकि जैम का टेस्ट खट्टा मीठा ही अच्छा लगता है। अगर ज़्यादा शक्कर डालेंगे तो बहुत मीठा हो जाएगा, लेकिन एक कप शक्कर परफेक्ट है। अब हम इसमें एक पिंच काला नमक डालेंगे, जो जैम के टेस्ट को और इन्हेंस कर देगा। अब हम यहाँ पर बड़ी इलायची और दालचीनी को निकाल देंगे। जितना फ्लेवर आना था आ चुका। अब एक चम्मच की मदद से बीच में जो झाग झाग सा आ गया है वो निकाल देंगे। इससे हमारी जैम और साफ़ और चमकीली बनेगी।
अब इसमें बहुत थोड़ा सा 1/4 पिंच के करीब ग्रीन फूड कलर डालेंगे। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप फूड कलर डालें तो बिल्कुल थोड़ा सा, क्योंकि पहली बात तो ये कि फूड कलर नुकसान करता है, दूसरे ये कि अंगूर का अपना ही बहुत अच्छा सा कलर होता है। तो बस इतना डालें कि नेचुरल लगे, ना इतना डाल दें कि आर्टिफिशियल लगने लगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा नेचुरल कलर आया है इसका। तो बस इतना ही कलर डालें। तो इसको हमने बराबर लगातार चलाते हुए पकाया है। तो हमारी अंगूर की जैम रेडी हो चुकी है। तो इसको बस इतना ही पकाना है। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा परफेक्ट नेचुरल कलर आया है इसका। अब इसको ठंडी होने देंगे। तो जैम पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब इसको एक साफ़ सुथरे जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। जार सूखा और साफ़ होना चाहिए, इसमें किसी तरह की कोई स्मेल नहीं होनी चाहिए। आप इसको फ्रिज में छः महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखा आपने कितने कम टाइम में और कितनी आसानी से घर पर हमने जैम तैयार कर ली, वो भी कितनी कम कॉस्ट पर। सीज़न में वैसे भी अंगूर बहुत सस्ता आता है, तो आसानी से घर में कम टाइम में कम कॉस्ट पर, वो भी हाइजीनिक तरीके से अंगूर की जैम बना सकते हैं। तो मार्केट के महंगे जैम का क्या फ़ायदा। तो आप इसको सुबह के नाश्ते में ब्रेड में लगाकर या रोटी पर लगाकर बच्चों को दे सकते हैं, लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये जैम इतनी टेस्टी है कि बच्चों बड़ों सबको बहुत पसंद आएगी। तो मैंने आपके लिए बहुत ही टेस्टी और आसान रेसिपी बनाई है, तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने का दिल से शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।